हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का highway classes पर। तो अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं mensuration से नेक्स्ट पार्ट, जिसमें पार्ट नंबर 20 है और इसमें हम लोग पढ़ेंगे आज chinnak, यानी कि जो शंकु था, जो पीछे हमने कल शंकु पढ़ा है, और शंकु से अब chinnak बनेगा, शंकु से ही chinnak बनेगा, इसलिए आपको शंकु को जरूर पढ़ना चाहिए। शंकु को ही नहीं, आपको जितने भी सारे 1 से लेकर 19 पार्ट तक आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है। Advance maths new course by Atul sir के नाम से यहाँ पर एक लिस्ट बनी हुई है एडवांस मैथ की, तो आप जाइए वहाँ से देखिए पार्ट नंबर 1 से सारे क्वेश्चंस, सारी प्रैक्टिस कर डालिए और सारे थ्योरी पढ़ डालिए पूरी mensuration की, ठीक है। तो चलिए आइए डिस्कस करते हैं। आज अपना जो है हम लोग chinnak पढ़ेंगे। chinnak और ये बनता कैसे है ये चीज़ समझो पहले। जैसे ये एक हमारे पास शंकु था और इस शंकु को अगर यहां से काट दोगे तो यहां से जो एक आकृति प्राप्त होगी ये वाली, वो कुछ इस तरीके से होगी, कुछ इस तरीके से ये वाली आकृति होगी। इसी को हम लोग क्या कहेंगे, इसी को हम लोग शंकु कहेंगे, सॉरी chinnak कहेंगे, ठीक है। इसी का नाम chinnak है। ये बाल्टी नुमा होती है। अगर ये उल्टी बाल्टी ऐसी लग रही है, अगर इसको ऐसा सीधा कर दोगे तो ये बाल्टी हो जाएगी। कई बार ये टोपी जैसा क्वेश्चन बनता है, बाल्टी पर क्वेश्चन बनता है। तो अगर बाल्टी बनाना है तो पहले ऐसे ही बाल्टी चला करती थी, लोहे के ऊपर कर दिया जा, ऊपर इसको सीधा कर देंगे इस प्रकार से, यानी कि जो डायग्राम है वो कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिल सकते हैं। ऐसी बाल्टी हुआ करती थी और आप देखते थे कि यहाँ पर एक पकड़ने के लिए बना हुआ करता था और पहले कुछ थोड़ा और पीछे लोहे की जो बाल्टी हुआ करती थी उसमें यहाँ पर ऐसे ऐसे बना भी रहता था लोहे की बाल्टी में। तो बस कहने का मतलब यह है कि आपसे जो पूछा जा सकता है वो इस chinnak के बारे में पूछा जाएगा, इसी का नाम है chinnak, ठीक। अच्छा, इस chinnak में क्या क्या चीजें होंगी अब देखो समझो। इस chinnak में एक तो दो आर होंगी, इसको कहेंगे कैपिटल आर और इसको कहेंगे स्मॉल आर, ठीक है। और ये होगी इसकी ऊंचाई, जिसको हम लोग एच नाम से जानेंगे, ठीक है। ये होगी इसकी ऊंचाई। अब यहां पर ये होती है इसकी तिरछी ऊंचाई, यानी कि जिसको स्लैंट हाइट बोलते हैं ये। अब देखो यहां पर तिरछी ऊंचाई निकालने का तरीका बिल्कुल अलग है। तिरछी ऊंचाई यहां पर कैसे निकालेंगे, यहां से एक लाइन ड्रॉ करेंगे इस वाले पॉइंट पर, तो देखो यहां पर तिरछी जो ऊंचाई निकलेगी वो जो यल निकलेगी वो ऐसे निकलेगी अंडर रूट में आर माइनस आर का whole square plus H square, ऐसे निकलेगी आपकी स्लेंट हाइट यानी कि एल। कैसे पता चला? आप देखो ये टोटल यहाँ से यहाँ तक बड़ा आर है और इस बड़े आर में से ये यहाँ तक जितना है, इसके सामने चले आओ ऐसे ऐसे करके यहाँ तक, तो जितनी ये वाली दूरी थी वो तो हमने घटा दी, तो हमारे पास ये वाली दूरी बचेगी। अब ये वाली दूरी और ये वाली दूरी अगर हमें पता है, ये जितनी ये होगी उतनी ये होगी, क्योंकि उतनी ऊंचाई का है, हाइट तो दोनों की बराबर होगी इतनी, और यहाँ से यहाँ तक पॉइंट हाइट बराबर होगी। अब यहाँ पर एक आपका त्रिभुज, त्रिभुज बन जाएगा जिसको हम लोग समकोण त्रिभुज कहते हैं, जिसमें पाइथागोरस प्रमेय लगेगी। तो पाइथागोरस प्रमेय लगेगी यहाँ पर, कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। अब लंब कितना है, एच का स्क्वायर, आधार कितना है, आधार ये वाला हो जाएगा आर माइनस आर, इसीलिए आर माइनस आर का whole square plus H square लंब का स्क्वायर बराबर कर्ण का स्क्वायर। तो कर्ण का स्क्वायर बराबर ये चीज है, तो कर्ण बराबर होगा अंडर रूट लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ से बस ये पॉइंट ध्यान रखो कि यहाँ पर जो इसकी हाइट है वो कुछ इस तरीके से निकलेगी, आपको ये पॉइंट ध्यान रखना है। और यहाँ पर ट्रिपलेट भी आपको ध्यान रखनी है, जो आपको ट्रिपलेट लगेगी। देखो समकोण त्रिभुज जहां भी बनेगा वहां पर ट्रिपलेट लगेंगी और ज्यादातर ट्रिपलेट ही लगती हैं, ठीक। क्या होती है एक बार फिर लिख देते हैं, तीन चार पाँच, ठीक है, पाँच बारह तेरह सात चौबीस पच्चीस आठ पंद्रह सत्रह, ये ट्रिपलेट हैं और ये प्रयोग होंगी। और ये त्रिभुज से हम आपको समझाने आ रहे हैं कि ये ट्रिपलेट आपको याद करनी है, त्रिभुज से समझाते आ रहे हैं। तो ये डायग्राम कोई काम का नहीं है, इसको हटाते हैं। अब एक बार थोड़ा और समझाते हैं chinnak को बड़े डायग्राम के साथ में। ये भी आपका एक तरीके से chinnak है और यहां से एक पॉइंट लेते हैं, यहां तक मिलाते हैं, ये हो गई स्मॉल आर, और यहां से एक पॉइंट यहां तक जाएगा, इसको कहेंगे कैपिटल आर, ठीक है, कैपिटल आर। और यहां से यहां तक की जो दूरी है उसको कहेंगे एच। अब हम समझाना ये चाह रहे थे बड़े डायग्राम से कि यहां पर जो इसकी तिरछी ऊंचाई है ये कैसे निकालोगे। अब ये ऐसे निकालेंगे, अभी तो ये चतुर्भुज बन गया, यहां से देखो इस वाले पॉइंट से, चलो नाम दे देते हैं ए बी सी डी। अभी तो ये चतुर्भुज का काम कर रहा है, तो चतुर्भुज से हाइट निकल नहीं पाएगी, स्लेंट हाइट। देखो तो हम लोग क्या करेंगे, यहां से एक लाइन ड्रॉप कर लेंगे अपने मन में, या जब सवाल लगाएंगे तब।
तो ये जो डैश डैश बनी है ये उतनी ही ऊंची होगी जितनी ऊंची ये एच है, ठीक। अब यहाँ पर जब आपने हाइट खींची है यानी कि लंब गिराया है तो वो 90 डिग्री का कोण बनाएगा। तो यहाँ पर एक पॉइंट और दे देते हैं ई। तो आपका जो ये बिंदु ई है, तो आपका जो एक त्रिभुज बना कौन सा, C D E, C D E एक त्रिभुज है, और कैसा त्रिभुज है, समकोण। सी डी ई एक समकोण त्रिभुज है, ठीक है। अब यहां पर आपको ध्यान रखना है, समकोण त्रिभुज में लगती है पाइथागोरस प्रमेय। पाइथागोरस प्रमेय क्या होती है, कर्ण का स्क्वायर। कर्ण कौन है यहाँ पर, ये एल है, यानी कि कर्ण का स्क्वायर यानी कि एल का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर। अब लंब कौन है, लंब तो ये एच है, लंब का स्क्वायर पहले लिख लो या आधार का स्क्वायर पहले लिख लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, प्लस आधार का स्क्वायर। अब आधार तो ये वाली पॉइंट है ईसी, तो ईसी की लंबाई कैसे निकलोगे, ये चीज हम समझाने की कोशिश कर रहे थे। जो जो ईसी है, ईसी की लंबाई कैसे निकलोगे, ईसी की लंबाई हम ऐसे निकाल सकते हैं, पूरा बीसी ले लो और इसमें से ये वाली घटा दो एडी। क्यों भाई, क्योंकि जितनी एडी है उसी के हिसाब से नीचे चली आई है लाइन, और वो हम घटा देंगे। तो बीसी की लंबाई है टोटल आर, तो बी और सी यहाँ तक टोटल कैपिटल आर, और एडी की लंबाई है स्मॉल आर. तो यहाँ से ईसी बराबर निकलेगा आर माइनस आर, यानी कि जो आपका ये ईसी जो आधार हो गया त्रिभुज का, वो हो गया आर माइनस आर. तो हम लोग कहेंगे लंब का स्क्वायर माइनस आधार का स्क्वायर। तो यहाँ से लंब बराबर हो जाएगा अंडर रूट में H square plus R minus R का होल स्क्वायर। जो ये बात लिखी है वही ये, ये बात लिखी है, तो दोनों में कंफ्यूजन नहीं होना है कि चाहे तो आर माइनस आर का होल स्क्वायर पहले लिख लो और चाहे तो बाद में लिख लो, कोई फर्क यहाँ पर पड़ने वाला नहीं है। ये सिर्फ स्लेंट हाइट की बात थी जो हमने आपको समझाई है, ठीक। अब हम लोग बात करते हैं इसके आयतन की, इसके वक्र पृष्ठ के, इसके संपूर्ण पृष्ठ के, ठीक। थोड़ा समझ के समझना, क्योंकि इसके जो फार्मूले हैं वो काफ़ी बड़े होते हैं और याद तो करना ही है, लेकिन जब आपको पूरा बेसिक आएगा तब आप फार्मूला निकाल सकते हो। कई बार फार्मूले हम भूल जाते हैं और क्वेश्चन अगर आ जाए कभी कभार तो हम इसके फार्मूले निकाल सकते हैं, ठीक। देखो यहाँ पर अब इस चीज़ को बड़े वाले डायग्राम को अगर हम मिटा दें तो ठीक रहेगा। देखो यहाँ पर देखिए, तो ये सब अच्छे से नोट्स कर लेना है आपको, सब नोट्स बनाने हैं अच्छे से तो बहुत ही अच्छा रहेगा। अब इसके आयतन की बात कर लेते हैं, किसके, chinnak के। तो chinnak का आयतन क्या होता है, देखो ये chinnak तो बना है बेलन से, सॉरी शंकु से। तो शंकु का आयतन क्या था, शंकु का आयतन था एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच। भाई शंकु का आयतन क्या था, एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच. तो हमें भी करना है एक बटे तीन pi R square into H शंकु का था, लेकिन यहाँ पर आर एक नहीं दो है, तो आर कितनी है दो, तो दो आर हैं, तो आपको ऐसे लिखना पड़ेगा R square minus sorry plus R square plus आर इंटू आर इंटू में एच, ये होगा। यानी कि जब आप आर प्लस आर का होल स्क्वायर जो करते हो वो होता है R square plus R square plus two R into R. भाई एक आर तो है नहीं जो हम लोग लिख दें, दो आर हैं, एक छोटी एक बड़ी, यानी कि जो आर बन चुकी है वो दो आर बनी है, आर प्लस आर दो आर है हमारे पास। तो जब इसका वर्ग करोगे तो ये टू आता है, लेकिन यहाँ पर टू नहीं है, ये चीज़ गलती ना करना, ठीक। तो मिस्टेक वाली जगह भी हम आपको बता दे रहे हैं कि अगर भूल भी जाओ तो ध्यान रखना है यहाँ पर दो नहीं है, बस इतना ध्यान रखो। तो जो इसका आयतन होगा वो होगा एक बटे तीन pi R square plus R square plus R into R into H. तो ये होगा इसका आयतन। ये बस आपको रटना है, लिखना है, समझना भी है और ध्यान भी रखना है, ठीक है। तो ये इसका आयतन होता है। अब चलो बात करते हैं वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल की। वक्र, वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, देखो अगर आप शंकु की बात करोगे तो शंकु का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल था पाई आर एल, लेकिन यहाँ पर आर एक नहीं है, दो है, तो इसीलिए होगा यहाँ पर pi R plus R into में एल। उसी सीक्वेंस में लिखेंगे, जैसा ये नहीं pi L into R plus, कोई सीक्वेंस नहीं है, सीक्वेंस से लिखेंगे pi R plus R into में एल। तो आपको इतना ध्यान रखना है, ये इसका chinnak का पार्श्वीय पृष्ठ क्षेत्रफल है या घुमावदार क्षेत्रफल है या लेटरल सरफेस एरिया है, मतलब कौन सा क्षेत्रफल, ये वाला हिस्सा जो ऐसे घुमा हुआ है, ठीक है, तो वो वाला हिस्सा। अच्छा एक चीज बताओ, जैसे अगर बाल्टी होती है तो अगर कोई बाल्टी का बताए कि बाल्टी का बताओ वक्र पृष्ठ निकाल कर, तो देखो आपको ये तो निकालना ही पड़ेगा, निकालना पड़ेगा, साथ साथ में आपको एक तली का भी क्षेत्रफल निकालना पड़ेगा। और ढक्कन नहीं होती बाल्टी में, पहले जो बाल्टी हुआ करती थी ऐसे पकड़ के, उसमें बाल्टी में ढक्कन कैसे आ गई, ठीक है, तो ध्यान रखना है। तो कैसे क्षेत्रफल निकालोगे, तो ये समझने वाली बात है, रटने वाली बात नहीं है। आपको घुमावदार वाला यानी कि पाई आर एल की तो वैल्यू निकालनी ही निकालनी पड़ेगी, साथ साथ में उस तली की भी निकालनी पड़ेगी। और ये तली की कैसे निकालोगे, तली तो देखो दो सिरे होते हैं, एक तो बड़ा सिरा होता है, एक तो छोटा सिरा होता है। बताओ बाल्टी जो खुली होगी वो बड़े सिरे की तरफ से खुली होगी या छोटे की तरफ से? तो ज़्यादातर मैक्सिमम, ये नहीं कि तुम स्पेशल बाल्टी बनवा के ले आए और हमसे कह रहे हो कि देखो ये तो बड़ी तरफ से खुली है या छोटी तरफ से खुली है। तो ज़्यादातर जो बाल्टी है उसका मुंह बड़ा होता है और जो नीचे को ऐसे करके आती है इस टाइप के शेप में, जैसे ये उल्टी बाल्टी रखी हुई इसको अगर सीधा कर दें ऐसे करके, तो ये चीज़ है, है ना। तो बस आप ध्यान रखो। तो इसका जो वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल होगा वो pi R plus R into में एल रहेगा वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल। और अगर बाल्टी का पूछोगे तो यहाँ से अलग से लिखने की जरूरत नहीं है, ये बस आपको ध्यान रखना है। और अगर मान लेते हैं कोई ऐसा बर्तन है जो नीचे से भी बंद है ऊपर से भी बंद है, तो उसको कहेंगे संपूर्ण वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, संपूर्ण वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, संपूर्ण वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल। तो संपूर्ण वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा? अब देखो आपको एक ये वाला आर जोड़ना पड़ेगा और एक ये वाला मतलब आधार जोड़ना पड़ेगा, एक छोटा, और ये आधार होंगे कैसे? ये एक वृत्ताकार होंगे। भाई बाल्टी है, ये चपटी नहीं है जो बोर्ड में तो दिखा नहीं सकते हैं, तो चपटी नहीं है। जैसे आप बाल्टी देखे होंगे पूरा बाल्टी का ये ऐसे गोल गोल होता है नीचे, उसको कहते हैं वृत्ताकार। जैसा नीचे होता है वैसे ऊपर होता है। तो कोई ऐसा बर्तन है उसमें ढक्कन भी है और नीचे तली भी है, तो उसका अगर क्षेत्रफल निकालोगे तो उसको कहेंगे संपूर्ण क्षेत्रफल। तो संपूर्ण कैसे निकलेगा? संपूर्ण के लिए आपको वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल घुमावदार तो चाहिए चाहिए, पाई आर प्लस आर इंटू में एल तो चाहिए चाहिए, प्लस एक बड़े वाला क्षेत्रफल चाहिए, या पहले छोटा लिख लो, छोटा आर स्क्वायर प्लस बड़ा आर स्क्वायर, ये आप ध्यान रखो इसको, यानी कि आपको पाई आर स्क्वायर तो चाहिए चाहिए और एक पाई आर और चाहिए जो बड़ा है, बड़ा तरफ से। जैसे ये एक हमारे पास कोई बर्तन है तो इसमें हम क्या करेंगे, ये एक हमारे पास इधर का एक सरफेस है, एक सरफेस इधर का है, तो दोनों तरफ का सरफेस जोड़ना पड़ेगा। जैसे ये दोनों अलग कर लिया, एक इधर का सरफेस है, एक इधर का सरफेस है, तो दोनों सरफेस को अगर एक में मिलाएंगे तो संपूर्ण पृष्ठ बताओगे तो आपको ये निकालना पड़ेगा प्लस इधर का क्षेत्रफल निकालना पड़ेगा। तो इधर ये देखो इसमें छोटा है और ये इधर बड़ा वृत्त है, तो दोनों वृत्त अलग अलग हैं, तो दोनों वृत्तों का क्षेत्रफल आपको जोड़ना पड़ेगा पूरा सहित, ठीक है। ऐसा करके जैसे मान लेते हैं ये एक गिलास है, तो ये गिलास में ये वाला जो क्षेत्रफल है जैसे घुमा हुआ है, जिसपे ये फ्लावर बना हुआ है, इसको कहेंगे वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल, यानी कि जो घुमावदार वाला है क्षेत्रफल, इसको वक्र पृष्ठ। अब ये गिलास है, ये ऊपर तो खुला हुआ है, इसी प्रकार से अगर कोई बाल्टी का क्षेत्रफल पूछेगा तो बाल्टी तो ऊपर खुली होती है, ध्यान रखना है वो बड़े की तरफ से खुली होगी जिसमें बड़ा वृत्त बनेगा। देखो ये देखो इसका बड़ा है और जबकि इसकी जो तली है ये वाली, ये छोटी है। तो अगर आपसे पूछे कोई ऐसा बर्तन है कि जो दोनों तरफ से बंद है और उसका क्षेत्रफल बताओ chinnak का, तो आप तो पहले घुमावदार वाले का क्षेत्रफल निकालेंगे प्लस इस छोटी वाली का निकालेंगे, छोटे वाले वृत्त का, और प्लस इस बड़े वाले वृत्त का भी क्षेत्रफल निकालकर दोनों को जोड़ देंगे, तो ये आ जाएगा आपका वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल। उम्मीद है ये बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो अब हम चाहें तो इसमें से पाई कॉमन ले सकते हो, ना चाहो तो अपने हिसाब से सॉल्व कर लेना। पाई तो आप यहाँ चाहो तो कॉमन ले सकते हो, जैसे यहाँ पाई कॉमन ले ली तो हमारे पास बचा क्या, आर प्लस आर इंटू में L plus R square plus R square, ये हमारे पास बचा। ऐसा कुछ करने की जरूरत नहीं है, बस पहले आप ये चीज समझो, इसको ध्यान रखो। मतलब घुमावदार वाला तो चाहिए चाहिए pi R plus R into L, और दोनों तरफ से है तो pi R square plus pi R square, दोनों को आप ऐड कर लेना, ठीक है। जब सॉल्व कर रहे होंगे तो आप कॉमन ले लेना बाद में, ठीक है। आप इस तरीके से ध्यान रखो, बस इतना ही आपको पढ़ना है इसमें chinnak में, इस तरीके से बस आप सवाल लगाने हैं, सवाल सवाल की लैंग्वेज समझनी है कि सवाल घुमावदार है कि सवाल हमसे कैसे पूछा जा रहा है। तो चलिए आइए हम डिस्कस करते हैं अपने सवालों को।
तो चलिए हम लोग डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 156 से, यानी कि इससे पहले हम लोगों ने 155 क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हैं। अब हम क्वेश्चन 156 से स्टार्ट करेंगे। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 156 है, यदि 45 सेंटीमीटर ऊंची किसी रुंडित शंकु बाल्टी के वृत्ताकार छोरों की त्रिज्याएं 28 सेंटीमीटर और 7 सेंटीमीटर। अच्छा, ये 28 और 7 से हमें ये क्लियर हो रहा है कि बड़ी त्रिज्या कौन है और छोटी त्रिज्या कौन है, 28 सेंटीमीटर और 7 सेंटीमीटर। मतलब हम कह सकते हैं कि बड़ी वाली त्रिज्या तो यही होगी और छोटी वाली त्रिज्या तो यही होगी, यानी कि डायग्राम बनाने की कोई ऐसी विशेष जरूरत नहीं है, ये चीज आप समझिए, ठीक। तो घन सेंटीमीटर में बाल्टी की धारिता क्या होगी, और 45 सेंटीमीटर ऊंची है, यानी कि आपको ऊंचाई दी गई है एच बराबर 45 सेंटीमीटर, ये आपको ऊंचाई दी गई है 45 सेंटीमीटर। तो चलिए आपसे पूछ रहे हैं बाल्टी की धारिता क्या होगी। बाल्टी की धारिता का मतलब है कि आपसे पूछा जा रहा है कि इसका आयतन क्या होगा। सिंपल सी बात है, chinnak ka आयतन निकालना है, और chinnak ka आयतन क्या होता है अभी हम आपको लिखा चुके हैं। chinnak ka आयतन, धारिता मतलब आयतन, ठीक है, एक बटे तीन pi R square R square into R into R into में एच, ये होती है। तो हम लोग यहां से वैल्यू पुट करेंगे। तो देखो एक बटे तीन पाई का मान रख दो बाईस बटे सात इंटू में आर स्क्वायर आर स्क्वायर. तो देखो आर स्क्वायर यानी कि कैपिटल आर का स्क्वायर करोगे, देखो एक लाइन बर्बाद नहीं करेंगे आप, 28 के ऊपर स्क्वायर लगाओ प्लस 7 के ऊपर इसका, तो 28 गुणे 7 लिखो। तो आप एक लाइन में आप लिख सकते हो, अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हो, लेकिन आप तो यहाँ पर समझ, समझ रहे हो कि हम क्या करने वाले हैं कि 28 आर बड़ा है तो 28 का वर्ग करके हम यहाँ लिखेंगे, चूंकि हमने आयतन तो अब लिख ही दिया है फार्मूला। तो 28 का वर्ग आपको लिखना है, तो 28 का वर्ग होता है 784 प्लस और 7 का वर्ग होता है 49 प्लस अट्ठाईस गुणे सात यानी कि आर इंटू आर का मतलब है अट्ठाईस गुणे सात, तो सात अट्ठे छप्पन के छः और सात दूनी चौदह और पाँच उन्नीस, ठीक, और इंटू में एच, एच कितना है आपका 45, तो 45 से तो आप ये 3 से ये काट सकते हो तो ये 15 आ जाएगा, और आप गुणा भी कर सकते हो, 15 दूनी 30 और 15 दूनी 30 और 3 33, ये इधर आ गया। अब ब्रैकेट में देखो कितना आ रहा है, सबको जोड़ लो, तो 6 और 9 15 और 4 19, 19 के कितने 9, तो 19 का कितना हो गया 9, हासिल कितना लगा 1, तो 9 और 4 13 और 8 13 और 8 21 और एक हासिल 22 के 2, हासिल लगे कितने 2, तो 1 और ये सात, एक और सात आठ और हासिल दो थे दस, और बटे में ही आपका सात बचा हुआ है, तो आप इसको सात को लिख लो। अब आप इसको काट दो तो सात एक कम सात बचे कितने, तीन, हो गए बत्तीस, तो सात चौक अट्ठाईस बचे कितने, चार, हो गए उनचास, सात सते उनचास। अब आपको तीन सौ तीस और एक सौ सैंतालीस की गुणा करनी है, तो आप तीन सौ तीस की ना गुणा करके पहले तो जीरो से गुणा करनी है, तो आप जीरो पहले ही लिख लो। अब तैंतीस से गुणा नहीं कर सकते हो तो तैंतीस की जगह आप उसके फैक्टर से गुणा करो, मतलब तीन गुणे ग्यारह से गुणा करो, तो ठीक है। तो तीन गुणे ग्यारह से गुणा करते हैं तो तीन सत्ते, तो यहाँ पर कर लेते हैं, फिर उधर फाइनल आंसर ही लिख देंगे। तो एक सौ सैंतालीस में तीन से गुणा करनी है, ग्यारह से कर लिए, ठीक है, तो मतलब तैंतीस से हो जाएगी। तो तीन सत्ते इक्कीस का एक, तीन सत्ते इक्कीस का एक हासिल लगे दो, तीन चक्कू बारह और दो चौदह के चार हासिल लग गया एक, तीन एक कम तीन और एक चार। अब हम लोग इधर गुणा करते हैं ग्यारह से, तो यहाँ सीधे लिख देंगे ग्यारह एकम ग्यारह का जीरो, सॉरी ग्यारह एकम ग्यारह का एक हासिल लगा एक, ग्यारह चौक चवालीस और एक पैंतालीस के पाँच हासिल लगे चार, ग्यारह चौक चवालीस और चार।
अड़तालीस, यानी कि हमारा जो आंसर हो जाएगा वो 510 हो जाएगा, अड़तालीस हज़ार पाँच सौ दस सेंटीमीटर क्यूब, यही हमारा राइट आंसर है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्तावन। शंकु के chinnak के आकार की एक बाल्टी के निचले तथा ऊपरी किनारों के व्यास 10 सेंटीमीटर तथा 30 सेंटीमीटर हैं। यदि बाल्टी की ऊंचाई 24 सेंटीमीटर है तो बाल्टी को बनाने में लगने वाली धातु की सीट का क्षेत्रफल बताइए। चलो, तो वही सवाल है जो अभी हम आपके साथ डिस्कस कर रहे थे, कैसे क्या सॉल्व करना है। शंकु के chinnak के आकार की एक बाल्टी निचले तथा ऊपरी सिरे के व्यास क्रमशः 10 सेंटीमीटर 30 सेंटीमीटर, मतलब व्यास दिया गया है, एक व्यास है 10 सेंटीमीटर और एक है 30 सेंटीमीटर। तो देखो यहाँ पर एक 10 सेंटीमीटर व्यास है और 30 जो है, तो व्यास है एक 10 सेंटीमीटर और एक व्यास है 30 सेंटीमीटर। अच्छा, व्यास की आधी होती है त्रिज्या, यानी कि जितना भी व्यास होगा उसका आधा ही त्रिज्या होगी। अब देखो, अब बताओ इसमें छोटी त्रिज्या कौन सी होगी, बड़ी, तो ये छोटी होगी ये बड़ी। तो त्रिज्या अगर आपको लिखना है तो आधा, 10 का आधा क्या होगा, 5 सेंटीमीटर, और यहाँ व्यास 30 है तो इसकी त्रिज्या क्या होगी, 15 सेंटीमीटर या कैपिटल आर है। तो अब आपसे पूछ रहे हैं इसकी ऊंचाई भी दी गई है, बाल्टी की ऊंचाई 24 सेंटीमीटर है, तो बाल्टी को बनाने में लगने वाली धातु का सीट, यानी कि एच आपको दिया गया है 24 सेंटीमीटर। तो और आपसे कह रहे हैं बाल्टी को बनाने में लगने वाली धातु का सीट का क्षेत्रफल क्या होगा, यानी कि जितने में जो बाल्टी बनी है जिस धातु की उसका क्षेत्रफल क्या था, ये हमको बताना है। शंकु के chinnak के आकार की बाल्टी है तथा ऊपरी किनारों के व्यास निचले तथा ऊपरी, ठीक है। अब ये कहीं पर नहीं बताया गया है कि बाल्टी किस तरीके तरह से खुली है, ऊपर खुली है नीचे, तो ऑटोमेटिकली आपको समझना है बाल्टी ऊपर खुलती है, मतलब बाल्टी जो होगी वो कुछ इस हिसाब की होगी, ये ये आकार लिए होगी बाल्टी। तो जब ये आकार बाल्टी लिए होगी तो ये छिन्नक है, ठीक है। इसकी दो त्रिज्याएं होंगी, एक ये कैपिटल आर और ये एक स्मॉल आर, ठीक है। और इसको हमको कैसे सॉल्व करना है ये हम आपके साथ डिस्कस कर चुके हैं। और चाहे तो यहाँ से एक लंबाई खींच लीजिए, ये उल्टा हमने बनाया है तो बाल्टी बनाई है। तो आपको देखो सबसे पहले तो यहाँ पर ये समझना है कैपिटल आर का मान कितना है, वो है पंद्रह, और ये है छोटी आर का मान है पाँच। तो यहाँ पर ये वाली वैल्यू कितनी हो जाएगी, दस। कैसे, ये पाँच घट जाएगी जाके पंद्रह में से, तो ये बचेगा दस। और आपको ऊंचाई दी गई है, मतलब ये चौबीस। अब देखो हम आप यहाँ पर ट्रिपलेट लगाएंगे, चाहो तो आप इसमें फार्मूला यूज कर सकते हो। हमें क्षेत्रफल बताना है बाल्टी का, और ये भी बता दें कि बाल्टी का क्षेत्रफल होगा कितना। तो सबसे पहले तो आपको वक्र पृष्ठ निकालना ही पड़ेगा, तो हम यहाँ पर लिख देते हैं बाल्टी का क्षेत्रफल। एक तो आपको pi R plus R into में एल तो निकालना ही पड़ेगा, प्लस उसके बाद में जो ये नीचे है वृत्ताकार यानी कि पाई आर स्क्वायर और निकालना पड़ेगा, छोटी आर वाला, बड़ा आर वाला तो खुला ही है मुंह। तो हम ये कह रहे हैं तो यहाँ पर यल निकालना पड़ेगा, यल यहाँ सवाल में नहीं दिया गया है, यल निकालो। यल निकालने के लिए तरीका है कि आप पाइथागोरस प्रमेय लगाओ, स्मार्ट तरीका अपनाओ, या तो फार्मूला लगाओ। जैसे हमने आपको सिखाया है जो यल बराबर होता है, एक बार पूरा बताते हैं। यल बराबर under root R minus R का होल स्क्वायर, यानी कि आर माइनस आर यानी कि पंद्रह माइनस पाँच का होल स्क्वायर, तो हो जाएगा दस का होल स्क्वायर सौ। चलो ज़्यादा हो गया क्या, तो हम लिख दे रहे हैं फिलहाल, आप समझ लेना। प्लस एच स्क्वायर, एच कितना चौबीस, चौबीस का वर्ग होता है पाँच सौ छिहत्तर, ठीक। अब देखो अब यहाँ सौ इसमें जोड़ दोगे तो हो जाएगा छः सौ छिहत्तर, और छः सौ छिहत्तर का वर्गमूल होता है छब्बीस का, ठीक। यानी कि जो इसकी लंबाई आ गई वो छब्बीस आ गई। लेकिन ये छोटे छोटे डिजिट थी जो आपने आसानी से सॉल्व कर ली, लेकिन अगर आप हमारी ट्रिपलेट ध्यान रखते तो ट्रिपलेट क्या थी, थोड़ा इस डायग्राम को उल्टा बनाते हैं, बाल्टी को उल्टा करके रखते हैं, तो ये बाल्टी अगर उल्टा करके रखोगे तो आपको और भी थोड़ा यहाँ पर क्लियर हो जाएगा। ये कैपिटल आर, ये स्मॉल, तो यहाँ से ये, अरे ये तो सीधी ही बाल्टी बन गई। जैसे हम एक बार बड़ी बाल्टी बना के आपको देखो, ये अब इसमें ये वाली जो त्रिज्या दी गई है वो पाँच दी गई है, और ये वाली जो त्रिज्या दी गई है वो पंद्रह दी गई है, और हम चाह रहे हैं ये वाली ऊंचाई आपको दी गई है चौबीस, और हमें निकालना है तिरछी ऊंचाई। तो हमने आपको क्या समझाया, यहां से एक पॉइंट ऐसे से ड्रा करो, मन में ही हो जाएगा। तो अगर ये 24 है तो ये वाला भी 24 होगा। तो ये वाली दूरी कितनी होगी, ये वाली दूरी होगी 10। कैसे कि ये 5 है तो ये भी 5 होगी, जितनी ऊपर होगी ये भी 5, तो इधर पूरी 15 थी तो इधर कितनी बची 10। अगर ये 10 है, ये 24 है तो ये 26 होगी। कैसे 26 होगी, ये कैसे लिख दिया, तो हम आपको ट्रिपलेट दिलाते हैं एक 5 12 13 की। हमने कहा था इसके मल्टीपल भी यूज होंगे, पीछे क्वेश्चन आप जो प्रैक्टिस करी है आपने त्रिभुज और सब में, तो वहाँ कॉन्सेप्ट आपने आपको समझाया है। तो अब देखो यहाँ इसके मल्टीपल हुए हैं, यानी कि पाँच दूना दस, बारह दूनी चौबीस, तो तेरह दूनी छब्बीस। मतलब अगर कहीं एक भुजा दस है दूसरी चौबीस है तो पक्का तीसरी छब्बीस होगी, एक भुजा दस है दूसरी चौबीस है तो पक्का तीसरी छब्बीस होगी। अब कहोगे क्या रटना पड़ेगा? नहीं, समझना पड़ेगा और रटना भी पड़ेगा। और बताओ, है सारी चीज़ें करनी पड़ेंगी यहाँ पर आपको। तो यहाँ पर अगर हमें ये सवाल देते तो हम तो ये कह देते कि अरे यार ये तो यार पाँच और बारह, यानी कि पाँच बारह, यानी कि हमें लग रहा है पाँच को डबल बारह का डबल, तो तेरह दूनी छब्बीस हो जाएगा ये वाली। और सिर्फ ये तभी होता है जब ये कर्ण निकालना हो, है अच्छा कर्ण दिया हो, लंब दिया हो, आधार निकालना हो तब भी लगेगा, है बड़ी भुजा बड़ी जगह पर होनी चाहिए। इसका डिटेल वर्जन जो है आप त्रिभुज में समझ पाएंगे, और जहां पर हम समकोण त्रिभुज समझाए हैं तो पूरा mensuration देखते चले आए होंगे तो आपको जरूर मजा आया होगा। चलो यहाँ से आपकी मान लेते हैं यल निकल गई, अब यहाँ वैल्यू रख लीजिए, पाई कॉमन ले लो, पाई पाई यहाँ से कॉमन हो जाएगा, तो इधर बचेगा हमारा आर प्लस आर, यानी कि दोनों त्रिज्याओं को जोड़ दो, पंद्रह और पाँच बीस गुणे यल, यल कितना है छब्बीस प्लस आर स्क्वायर, चूंकि यहाँ पाई तो कॉमन ही चला गया है, आर स्क्वायर, आर कौन सी छोटी वाली यानी कि पचम पच्चीस। अब मान रखेंगे पाई का बाईस बटे सात, सबको जोड़ लो, छब्बीस दूना कितना हो जाएगा यहाँ पर, छब्बीस दूना बावन और ये पच्चीस और जोड़ दो तो हो जाएगा पाँच सौ पैंतालीस। ठीक, अब हम इसको चार से काट देंगे, सात से, तो सात से अगर आप काटोगे इसको तो ये कटेगा नहीं, सात सत्ते उनचास, बचे कितने पाँच हो गए, पचपन नहीं कट रहा है तो आप इसको पाई में भी रहने सकते हो या आप इसको दशमलव में सॉल्व कर सकते हो, दशमलव में तो चाहो तो दशमलव में सॉल्व कर लो, या तो आप इसको ये कर सकते थे, हम्म ठीक है, कुछ नहीं, आप बाईस से गुणा करो फिर सात से भाग करो, और कुछ नहीं तरीका है। तो बाईस पंचे एक सौ दस के जीरो हासिल लगे ग्यारह, बाईस चौकू अट्ठासी और ग्यारह आपके हो जाएंगे निन्यानवे के नौ, हासिल लग गया नौ, बाईस पंचे एक सौ दस और नौ एक सौ उन्नीस, बटे में कितना सात, और सात से भाग कर लो तो सात एकम सात बचे कितने चार, हो गए उनचास, तो सात सत्ते उनचास, फिर सात एकम सात बचा दो हो गए बीस, सात दूनी चौदह लगाए दशमलव हो गए थे छः हो गए साठ, तो सात आठ छप्पन, यानी कि सात सौ बारह दशमलव आठ। यहाँ इसका राइट आंसर हो जाएगा सात सौ बारह दशमलव आठ। एक पॉइंट और निकाल सकते हो, चालीस हो जाएंगे, सात पचे पैंतीस, आठ पाँच। और ये क्षेत्रफल है तो ये सेंटीमीटर स्क्वायर होगा, कितना सेंटीमीटर स्क्वायर होगा क्षेत्रफल।
तो मैंने आराम आराम से आपको समझाने की कोशिश की है। देखो ये सवाल हमने समझाया है तो भले ही थोड़ा सा टाइम दो चार छः मिनट ज़्यादा लग गया हो, लेकिन अगर आप अपने हिसाब से करोगे, जब एक बार समझ जाओगे तो ना ये डायग्राम बनाने की जरूरत है, ना ये दो बार व्यास और त्रिज्या लिखने की जरूरत है, ना ये फार्मूला लिखने की जरूरत है, तो हमें तो बस लगाने की जरूरत है। और त्रिज्या और ये भी हम ऐसे नहीं निकालेंगे, बस हमको यहाँ पर थोड़ा काम करना था, ठीक है। तो चलिए हम लोग पहले समझ लेते हैं और भी सवाल। क्वेश्चन नंबर एक सौ अट्ठावन हम लोग करेंगे अब। देखिए एक शंकु के छिन्नक की तिर्यक ऊंचाई चार सेंटीमीटर है तथा इसके वृत्तीय सिरों के परिमाप 18 सेंटीमीटर और 6 सेंटीमीटर हैं। छिन्नक का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो छिन्नक का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बताना है, मतलब हमको जो मान ज्ञात करना है वो पाई आर एल का मान ज्ञात करना है। अब देखो आपको, सॉरी, वक्र पृष्ठीय का क्षेत्रफल होता है pi R plus R into में एल, यानी कि इसका मान ज्ञात करना है। इसके लिए हमें तिरछी ऊंचाई भी पता है, एल का मान चार सेंटीमीटर है। साथ साथ में इसके वृत्तीय सिरों के परिमाप दिए गए हैं अठारह और छह, परिमाप हैं अठारह और दूसरा है छह सेंटीमीटर, ठीक है। ये सारी बातें हम लिख लेंगे जिससे आपको समझ में ज़्यादा आए। और इसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालिए फटाफट। तो वक्र पृष्ठीय के लिए आप देखो परिमाप अलग चीज है। तो देखो अभी आप देख रहे हैं जो छिन्नक होता है उसका परिमाप कैसा होता है, वृत्ताकार होता है, मतलब उसका आधार कैसा होता है, वृत्ताकार। तो वृत्त का परिमाप क्या होगा, वृत्त का परिमाप होगा टू पाई आर, मतलब ये टू पाई आर की वैल्यू दी गई है और ये बड़ा परिमाप है तो हम लोग इसको लिखेंगे टू पाई कैपिटल आर बराबर अठारह। दो से आप काट दो, दो नियम अठारह, यानी कि आर बराबर हम लोग लिख सकते हैं नौ बटे पाई, ठीक है। और सेम इसी प्रकार से यहाँ पर तो टू पाई स्मॉल आर बराबर आपको छः लिखना है, दो से काट दो, दो तिया छः, यानी कि आर बराबर हो जाएगा तीन बटे पाई। ये सेंटीमीटर में है सब, ये भी सेंटीमीटर, ये भी सेंटीमीटर, ठीक। फट अब आप इसमें लख जो है वैल्यू पुट कर दो, तो पाई को तो पाई रखेंगे इंटू में आर प्लस आर, बड़ा आर कितना है नौ बटे पाई प्लस छोटा आर तीन बटे पाई, और इंटू में यल, यल कितना है आपका चार। तो देखो यहाँ पर यल चार है, तो आप देखो यहाँ बटे में पाई है, बटे में पाई है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो आप इसको सीधे जोड़ सकते हो, यानी कि पाई नौ और तीन बारह बटे पाई इंटू में चार, तो पाई से पाई कट जाएगा, बारह चौक अड़तालीस सेंटीमीटर स्क्वायर। चूंकि ये क्षेत्रफल ही था तो ये अड़तालीस सेंटीमीटर स्क्वायर इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनसठ हम लोग करेंगे। कह रहे हैं कि अतुल शंकु के एक छिन्नक के आकार की एक कपड़े की टोपी जिसकी ऊंचाई चौदह सेंटीमीटर है, यानी कि एक टोपी है अतुल के पास जिसकी ऊंचाई है चौदह सेंटीमीटर, ठीक है, चौदह सेंटीमीटर। तथा वृत्ताकार सिरों की त्रिज्याएं छह सेंटीमीटर और आठ सेंटीमीटर, यानी कि छह और आठ हैं, इसका मतलब छोटी वाली त्रिज्या छह सेंटीमीटर होगी और बड़ी वाली त्रिज्या आठ सेंटीमीटर होगी। ठीक, बनाना चाहता है यदि टोपी बड़े वाले वृत्त की ओर से खुली हो, यानी कि टोपी जो खुली है वो बड़े वाले वृत्त की ओर से खुली है, तो बताइए कि अतुल की टोपी बनाने के लिए कितने वर्ग सेंटीमीटर का जो है कपड़े की आवश्यकता होगी। तो देखो टोपी बनाना है और बड़े वाले सिरे की तरफ से खोलना है, कपड़ा कितना लगेगा, तो बस कपड़ा इतना लगेगा। देखो हम बता देते हैं, एक तो लगेगा pi R plus R into में एल प्लस छोटी वाली त्रिज्या पाई आर स्क्वायर, यानी कि बड़ी वाली तो खुला ही है, बड़ी वाली में तो कपड़ा थोड़ा ही लगा है, छोटी वाली जैसे आपने देखा होगा गोल जो टोपी बनाते हैं, जैसे आपने खलनायक में देखा होगा पहने, तो जो वो वाली टोपी होती है जिसमें ये इधर निकले होते हैं, उसमें निकला नहीं है, हालांकि वो गोल है थोड़ा ऐसे है, तो उस टाइप की टोपी जो है वो यहाँ पर पहने हुआ है एक व्यक्ति। तो बड़े वाले सिरों की जो आपसे कह रहे हैं, बड़ा वाला सिरा तो खुला है तो छोटा वाला बंद होगा, तो छोटे वाले में कपड़ा लगा होगा तो छोटे वाले का क्षेत्रफल यहाँ चाहिए। बस इतना मान निकाल के बता दो, सब कुछ दिया गया है, बस यल नहीं दिया गया है। यल देखो यहाँ पर यल चाहिए होगा, तो यल के लिए आप तरीका अपना सकते हो ये वाला, चाहे जैसे लगा लो यल, तो यल कैसे निकलता है, under root R minus R का होल स्क्वायर, यानी कि आठ माइनस छः, आठ माइनस छः दो होते हैं, दो का होल स्क्वायर चार होता है, प्लस एच स्क्वायर, एच कितना है चौदह, चौदह का वर्ग होता है एक सौ छियानवे, ठीक, तो यल बराबर हो जाएगा एक सौ छियानवे चार जोड़ देंगे दो सौ, जब आप दो सौ का वर्गमूल लोगे तो आपको आएगा दस अंडर रूट दो, ठीक, दस अंडर रूट को भी अगर आप सही से लिखोगे तो दस गुणे एक दशमलव एक, एक दशमलव चार एक चार है, एक दशमलव चार एक चार मान होता है। जब आप इसकी गुणा कर दोगे तो यहाँ पर हो जाएगा चौदह दशमलव एक चार, मतलब अंडर रूट दो का मान होता है एक दशमलव चार एक चार, ठीक है, ऐसा करके। तो चलिए अब हम लोग यहाँ पर सॉल्व कर लेते हैं। तो पाई का मान, पाई कॉमन ले लो, चलो कहीं कटना तो है नहीं, तो आठ और छः चौदह कट जाएगा, तो आर पाई कॉमन ले लेते हैं, कट भी जाएगा हालांकि। तो यहाँ पर आर प्लस आर, तो आठ और छः चौदह, यहाँ पर तो कट जाएगा पाई, चूंकि बाईस बटे सात होता है। यल कितना है, यल है आपका चौदह दशमलव एक चार प्लस पाई आर स्क्वायर, यानी कि पाई आर स्क्वायर, आर कितना है छः, छः का वर्ग कितना होता है छत्तीस, ठीक। अब देखो यहाँ पर गुणा करा लेते हैं सबकी, चौदह चक्कू छप्पन के छः हासिल लगे पाँच, चौदह एकम चौदह, और पाँच उन्नीस के नौ हासिल लग गया एक, चौदह चक्कू छप्पन और एक सत्तावन के साथ हासिल लगे पाँच, चौदह एकम चौदह पाँच उन्नीस और दो अंक बाद दशमलव लगेगा यहाँ पर साथ साथ में पाई प्लस छत्तीस पाई ये। अब दोनों को जोड़ लो, तो दोनों को जोड़ना है तो बड़ा आसान से जोड़ना है, तो पाई तो लास्ट में लिख लोगे और बाकी नौ छः भी लिखना पड़ेगा, तो पूरा छत्तीस है तो पूरे साथ जुड़ेगा छः और सात छः तेरह के तीन हासिल लग गया कितना, तेरह के तीन हासिल लगा एक, और तीन और नौ बारह और एक हासिल तेरह, ठीक है, और एक ये तो एक हासिल वाला तेरह वाला तो हो जाएंगे दो, यानी कि दो सौ तैंतीस दशमलव नौ छः पाई। अब आप चाहो तो पाई का मान रख लो, पाई का मान रख लो फिर सॉल्व कर लो, हैं पाई का मान, तो पाई का मान भी रख सकते हो। थोड़ा सा यहाँ पर कैलकुलेटिव होगा, घबराना नहीं है। अगर ये सात से कट जाए तो अच्छा है, तो सात तिया इक्कीस बचे दो, फिर सात तिया इक्कीस और फिर सात सत्ते उनचास, नहीं कटेगा, मतलब पहले बाईस से गुणा करानी पड़ेगी फिर सात से भाग कराना पड़ेगा, इतना सा करना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो चलो करें, अगर आप बाईस से नहीं कर पाते हो तो आप इसको दो ऐसे लिख लो, दो गुणे ग्यारह, तो चलो हम तो दो गुणे ग्यारह लिख सकते हैं, दो छंग बारह के दो हासिल लग गया एक, दो नेम अठारह और एक उन्नीस, दो तीन छः और एक सात, दो तीन छः और दो दूनी चार। अब आप इसमें ग्यारह से गुणा कर लो, फिर सात से भाग करना है, तो यहाँ से दिख रहा है कि नहीं, हाँ, ग्यारह दूनी बाईस के दो हासिल लग गया, ग्यारह निन्यानवे और दो एक सौ एक हासिल लगे दस, ये सत्तर सतहत्तर और दस सत्तासी के साथ हासिल लग गए आठ, ग्यारह छंगा छाछठ और आठ, छाछठ और आठ कितने, छाछठ और आठ चौहत्तर के चार हासिल लगे सात, ग्यारह चौक चवालीस और सात इक्यावन, तो ये हो जाएगा इक्यावन। अब ये आ चुका है, इसमें दो अंक बाद दशमलव था यहाँ पर, ये देखो तो दो अंक बाद दशमलव तो यहाँ लगेगा, बटे में आपको सात से भाग और करना है। सात से जब आप भाग करेंगे तो यहाँ पर सात सते उनचास, सात सते उनचास, ठीक है, बचे कितने दो हो गए चौबीस, सात तिया इक्कीस, बचे कितने तीन हो गए सैंतीस, सात बचे पैंतीस, ठीक है, बचे कितने दो, अब ये दशमलव था वो दशमलव लग जाएगा, बचे थे दो हो गए, जो है बचे थे दो, सात बचे पैंतीस बचे दो, अब सात तिया इक्कीस, ठीक है, तो सात सौ पैंतीस दशमलव सात इक्कीस, हालांकि ना जाने का जीरो लगाकर फिर बीस हो जाएगा, वो उतना रहने दो, तो सात सौ पैंतीस दशमलव तीन, और ये आपसे पूछ रहे थे क्षेत्रफल, तो यहाँ हो जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी कि सात सौ पैंतीस दशमलव तीन यहाँ पर राइट आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 160, एक बाल्टी जो 15 सेंटीमीटर गहरी है तथा जिसकी ऊपरी व निचले सिरों की त्रिज्याएं क्रमशः 20 और 10 सेंटीमीटर है, यानी कि ऊंचाई जो है वो 15 सेंटीमीटर, त्रिज्या एक बड़ी है वो 20 सेंटीमीटर और जो छोटी है वो 10 सेंटीमीटर है, ठीक है, 20 और 10 सेंटीमीटर है, में कितने लीटर पानी भरा जा सकता है, कितने लीटर पानी भरा जा सकता है, इसके लिए हमें आयतन निकालना पड़ेगा। आयतन पहले आप आयतन निकालो फिर हम आगे की कहानी बताएंगे।
एक बटे तीन pi R square R square into R into R into H. तो एक बटे तीन तो रहेगा, पाई का मान बाईस बटे सात, आर स्क्वायर आर बीस का वर्ग हो जाएगा यहाँ पर चार सौ दस का वर्ग हो जाएगा सौ और बीस गुणे दस हो जाएगा दो सौ इंटू में एच हो जाएगा पंद्रह। तो आप तीन से काट भी सकते हो, तिपच पंद्रह और बाईस पंचे एक सौ दस और बटे में ये सात गुणे में चार सौ सौ पाँच सौ दो सात सौ, ठीक है। तो यहाँ सात सौ हो जाएगा, सात से सात कट दोगे तो यहाँ पर बचेगा ग्यारह हजार और ये सेंटीमीटर है तो ये हो जाएगा सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। तो ये आयतन आ चुका है और हमसे पूछ रहा कितने लीटर पानी में आएगा टंकी में। तो एक बात यहाँ गांठ बांध कर रखो कि एक मीटर क्यूब में होते हैं एक हजार लीटर, ठीक है ना, कई बार समझा चुके हैं। फिर एक सेंटीमीटर क्यूब में होता है एक बटे एक हजार लीटर, ठीक। मतलब अगर आपको एक सेंटीमीटर में कोई चीज दी गई और आपको उसको लीटर में कन्वर्ट करना है तो आप उसको एक बटे एक हजार से गुणा कर दो। तो हम लोग इसमें एक बटे एक हजार से गुणा कर देंगे तो ये दो तीन जीरो तीन जीरो कट जाएगा और सेंटीमीटर कट जाएगा, यहाँ पर लिखा जाएगा ग्यारह लीटर। तो ये राइट आंसर है, मतलब इस टंकी की धारिता है वो ग्यारह लीटर है। उम्मीद है कि ये बात आपको समझ में आ गई होगी। तो ये छिन्नक था, छिन्नक पर बेस्ड जो भी क्वेश्चन थे वो हमने आपके साथ कराए। उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा। और सभी लोग, मेरा मानना है कि सभी लोग आप mensuration हमारे साथ पढ़े हैं तो आप पूरा पढ़े होंगे और पूरा पढ़ने के बाद में आपको थोड़ा-थोड़ा विश्वास भी आ गया होगा। जिन्होंने खूब मेहनत की है, हमने जैसा कहा बिल्कुल वैसा किया है, तो उनकी मैथ अच्छी भी हो गई होगी, mensuration जो भी टॉपिक है। और इसी प्रकार से जो आपका ये वाला टाइमिंग है तीन से चार के बीच में, इसमें हम अच्छे-अच्छे लेक्चर आपको देते रहेंगे। आप बने रहिए highway classes. Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर।